प्यार से बुकार लो यहां वो तुम यार से पुकार लो जहां वो तुम यह अभी जो मैं तान गाया हूं पहले तो नमस्कार है स्वागत आप सभी लोग का और वादा के अनुसार जैसा मैंने कहा था कि के दस थाट का 10 वीडियो आप लोग तक पहущेगा यह बिलावल थाट का वीडियो आप लोग तक भीज्च रहा हूं प्रैक्टिस करने में थोरा वト लगेगा चुकि चीजें जो मैंने क्लेक्ट किया है हर एक चीज को ध्यान में रखके तो थौरा सा व्त लगे गा तो मैं टा तो आप कैसे प्रैक्टिस करें यह जो एक परकार की आपके गला में आजा इसको ध्यान में रखके मैंने खुद कंपोज किया है तो पांच ता अलंकार है तीन ताने हैं तो अभी तो मैं फास्ट करके का रहा हूँ मेरा खुद का कंपोज किया हुआ है आप कैसे प्रैक्टिस करेंगे किस अंदाज में करेंगे सारी बात बताई हुई है तीन तान के बाद दो आलाप हैं आलाप को कैसे काना है पहले बजा के फिर सरगम में फिर आकार में और फिर बिना बजाय हुए स्वर्ग्यान के ख्याल से तो ये वीडियो से आपको पता चल जाएगा फिलाल अभी एक दो स्वांग को नोना के दिखा जेता हूं बिलावल थाट में ताकि जहन मेरे और फिर सिस्टेमेटिक नोटेशन के साथ आपको वीडियो आप तक मोंचेगा डि करें तो बिलावल से रिलेटेड एडवांस चीज भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जागा यानि कि एक वीडियो से रिलेटेड और भी चीज़ें आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में खास बात ये है कि मैं अभी उस दिन के लिए शादी समारों में जाओंगा तो जरूरत का सवाल होगा वह आप कॉमेंट में लिखेंगे मैं ऐसे भी ब्लॉग के जरीए ब्लॉग जैसे आम बनाके आपके सवाल का जवाब दूगा ये मैं करता रहूंगा बीच बीच में तो आप लोग अभी ये अच्छा मौगा है आप लोग सवाल पूछ सकते हैं प्र स्क्रेफस नियसा ये शांग भी था और भी आए एक प्यार का नगमा है मौजों के रवाण ये सब अभी रियास से आएगा इन देगी याँ पुछ भी नहीं ये सब आएगा अभी रियास से जिन देगी याँ कुछ भी नहीं तेरी मेरे कहानी है छो कर मेरे मन को किया तू ने क्या इशारा है बदला ये मौसम लगे प्यारा जग सारा इस टैप का चीज बिलावल से रिल्डेट में लेगा आगे कॉमेंट तो जरूर ही करना है सवाल भी पुछना है रिलेटेड वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर देखना है हर एक वीडियो का अच्छा से प्रैक्टिस करना है क्योंकि हर एक वीडियो एक दूसरे से जुड़ा हुआ मिलेगा और खास बात मैं हर एक वीडियो टाइम टू टाइम आप तक पहुंचाऊंगा आप लोग पहले से जानते हैं उसका रूप चेंज मिलेगा आपको और इसी अलंकार से दो और अलंकार भी आपको मिलेगा जो बिगनर्स अलंकार जो शुरू से आप बजाए हैं उसी को एडवांस बनाना है कौड का पड़ियोग करके तो पहला काम तो यह है कि बिलावल का सानीधापा मागरेशा यह विलावल के नोट हो गए C-sharp से कौड जो बनेगा सागपा, फॉस्ट कौड, रेमधा, गपनी और मधासाद, अब कौड में कभी-कभी कन्फीजन में लोग रहते हैं सागपा तो यह कौड जो होगा सा के लिए भी, गौ के लिए और पौ के कभी-कभी एक सुर के एक, दो, तीन कॉड भी बन जाते हैं, तो कोई भी कॉड यूज किया जा सकता है, यह थोड़ा एडवांस बात है, लेकिन फिंगर को आदर डालना है, कौन सा अलंकार है फर्स्ट, यह देखने हैं, सारे गा, कॉड, रे गा, मा, कॉड, गा, मा, पा, म पाधा, या, मा, पाधा, फिंगर ऐसे भी रख सकते हैं, कॉड जरूर लेना है, अब नी के लिए यह कॉड भी लगे, गापनी या पिर पाणी रे, पाधानी, धानी सा, सा के लिए मौधा सा भी यूज़ कर सकते हैं या उपर का सागपा भी ले सकते हैं वापस आएंगे सा नीधा नीधा पा धापा मा पामागा मागरे गरे सा अलंकार वह ही था कौड का यूज़ करना आगे इसी अलंकार को बेश करके Second अलंकार अलंकार नमर टू देखे क्या कड़ना है सारे का कन नोट लगाना कन स्वर गय की में आता है कन नोट कैसे इसी अलंकार के साथ आपर प्रैक्टिस कर सकते हैं गौपी एंडुआ, तो पौप का कन लगा के आना है, पौप बोलना नहीं है, गौप की आवास से ही पौप को टच करना है, एक नोट छोड़के, ऐसा ही हर एक जगा करें, कैसे होगा? सारे गा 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 रे गा मा गा मा पा तो नोट जो कण नोट लग रहा है द्यान में रखें कि पा का कण लगाना है तो नी के साथ हम ले रहा है धो को स्कीप करके ऐसे पिर एक नोट अल्टरेट करके नीध पा रखें का को नोट यह लगना चाहिए यह द्यान आवाज से यह लग छूना चीए आवाज नी धा पा पा नी पा नी बोलना नहीं है सिर्फ नोट लगाना है पा पा धा पा मा पा मागा मागारे गरे साथ ये कण सोड़ा दियान रखेगा एक एक नोट अल्टरनेट करके जाना है उसके बाद इसी अलंकार को बेस करके सारे गर तीन पैटरन वला को इससे थोड़ा जाएदे एडवांस करना है पहले पा स्वार का लगाना है और नी का फा और नी यानी कि गव के बाद एक छोड़े तो पा पा के बाद एक छोड़े तो नी तो इसका कंड़ स्वार, पो और नी का कंड़ स्वार गौ के लिए यूज और यूज करें अगर इसका सूर निकालते हैं गपनी पगा तो गपानी बोलना नहीं है, गौ के कंड़ स्वार के रूप में इसका यूज करेंगे गाय़की में बहुत काम देता है. सा रेहर, रेहर, अब रेहर, माँ में आइंगे, तो माँ के साथ कौनसा कन लगेगा, दो नोट लगाना है, माँ के बाद पाक छोड़ेंगे धो, भएजार के बाद नीच छोड़ेंगे, अगर यह टाच्च हो रहा है तो आपका लेवल बहुत अच्छा हो रहा तो शुरूवात में कोशिश करना च्छिए फिर से देख लेजी शाण फास्ट करेंगे तो बहुत खुसरत लेकिन शुलो ब्यास करें सारे फैख यह तक होसी माँ यह टाच होना चियावास रे गामा थार्ड में चलेंगे गामा पा में आए पा का दो नोट कंड में लगाना है तो एक यहां नी लगेगा और एक सा को छोड़के रे लगेगा यहां का कोड भी लगा सकते हैं जो पहले लगा देए और उसके बाद इससे बढ़ते हैं तो अब ध्वा का दो नोट कंण में लगाना है नी को छोड़ेंगे सा और रे को छोड़ेंगे तो गौ तार सब तक का नोट तक आपको छुने का मौका मिलेगा कंण नोट के रूप में कैसे लगेगा ये मापा धा ये नहीं छुटना ची धा, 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 मापा धा, मापा धा पौसे पाधा नी नी का कंण दो नोट यानि की रे और गौज छोड़ेंगे तो उपर का मौ यहां से पाधा नी अर लास्ट होगा धानी सा सा के लिए कंण स्वर्ग, पौत को टच करना पड़ेगा अगर आवाज से शुरुआत में नहीं आता है तो ट्राई जरूर करना है इविनिंग टाइम में यहां जरूर ट्राई करना है कैसे होगा? धानी सा, सा, यह लगाना है धानी सा, अब रोख करेंगे इसका किस परकार से होगा? यह देख लिए सा से चलेंगे सा, नी, धा, वही कण लगा है धा पे आए तो धा का जो दो नोट कण है धा, सा, यह लगाना सा, नी, धा, नी, धा, पा, पा, नी, रे, नी, सा, यहां से नी, से धा, पा, मा, पा, मा, गा, मा, गारे, गारे, सा, यह हो गया अलंकार नमर तीर सुलू प्रैक्टिस करके मेन फोकस करिया है कान नोट टच करें आवाज छूटे नहीं इसलिए सारे गा, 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 यह एक-एक पार्ट को कई-कई बार कर लेना है अलंकार नमर तीर अलंकार नमर चार बहुत जबरदस्त का होने वाला है क्योंकि यह एकदम डैरेक्ट गायकी में काम ही देता है आप सिधा रियाज प्रैक्टिस शुरू कर देजेगा उसका पैटर्ण कुछ यह है नीचे के मंदर सब तक के पोग से चलना है अब पोग को बेस करके कैसे करना है पहले मेलोडी सुन लिए यह नोट बना फॉर्स्ट सा में आने के लिए नीचे तीन नोट लेंगी जिस नोट से शुरू करना है सा से शुरूख, यहां सा पे रुखना है, तो सा से नीचे 3, 1, 2, 3, 3 आएगे, ओके, और उपर 2 नोट लेंगे, उपर 2, नीचे 3, उपर 2, बीच में यह, यानि कि यह composition रहेगा, सा, 1, 2, 3, 4, और यहां से 1, 2, 3, 3, तीन नोट यहां, तीन नोट यहां, यानि कि 6 नोट का composition है, पह से चलेंगे, अब कहेंगे, इसमें खास क्या है, खास यह है, इसको जब धुराफास्ट करेंगे, आकार में, तो देखिए कैसा बनेगा, एकदम घजल बेगा, लेकिन पहले, सुलोड याज, अधा से चलेंगे, सेम वोई, यहां, पढ़नी सा गरिसा, पैटरों समझ लि धासे चलेंगे, दो नोट लेंगे उपर, रे के लिए यूज़ हो रहा है, मागरे, और रे के से, पैटरों से चलेंगे, आप रोमे करेंगे तो सेम यही चीज़ करते हुए आना है पधनी सागरे साग म पधनी रिसानी ग मा पध सानी धा री ग मा पनी धापा सारी ग मधा पामा जब इसको तयार कर लेंगे तो जबरदस्त इसका आएगा फरक्कत आएगा गला के अंदर थोड़ा फास्ट करके देखें बहुत बजाने बला है आकार में में फोकस आकार सरगम तो करना ही है आकार में करना है लास्ट काजी कंड के रूप में लगाना है इसी हिसाब से भनी सारे मगरे नी सारे गपमगा सा से चलेगे सारे गमा धपमा आप ये देखिए एक दम नद सब तक में आए इसको थोड़ा अच्छा से गागे देखिए तैयारी करना पड़ेगा लेकिन बहुत अच्छा चीज़ मिलेगा रे से चलेंगे रे गमा पनी धपा ऐसा करके इसको कंटिनिवसली करना है बहुत जबर्दस्त का चीनिए अब जो अलंकार मिले ये कोमन हरकत के लिए गाय की वे यूज होने वाले कंसवर हरकत के लिए है अब गमक के लिए गमक दो तरीका का यूज होता है नीचे से उपर जाने के लिए उपर से नीचे आने के यह रियाज के जरी है यह जो अलंकार बता रहा हूं गमक आ जाएगा अल्टरनेट नोट यह भी बेस किया हुआ है आपका बेसिक अलंकार को ही लेकिन थोड़ा चेंजिंग है बेस क्या है इस अलंकार का पाचमा लंकार लेकिन गमक लाना है कैसे करना है सा से गवाँ में जाएगे सा को हिट करते हुआ अब जिनके गला में यह नहीं आ रहा है क्या करें एसा कुछ दिर रियाज करेंगे हर एक नोट पे ऐसा रियाज आरो अब्रों में करेंगे तो यह आने लगें क्या किया हुआ है आज सागर आज अज दूबारा टच करके जा रहा है आज प्थिश करके देखें एक जी आउर ध्यान रखिएगा ये जो हो रहा है आप गौसे जब रे में आते हैं रे मौ के लिए तो यहां भी एक गमग ये गा को भी हिट करके बाद में रे में आते हैं इसको भी हिट करके गौह में आप वापस आएंगे इसमें क्या है ये गमग लोटने का हिट कर रहा है सादा नीपा धा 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 मा पगा मारे गासा ये गला के अंदर आब आक आर में करेंगे दो हाद है सिंपल नहीं उतर रहे हैं ऐसा नहीं कर रहे हैं कि यह था पांच अलंकार इलावल का अभी हम लोग चलेंगे तीन तान और दो आलाव